नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन हिंदी लर्निंग चैनल पर लेकर आई है सुप्रभातम संस्कृत पाठमाला Class 8 के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर नंबर 13। चैप्टर का नाम है पादकन्दुकक्रीडा। इजी एक्सप्लेनेशन, रिटर्न अनुवाद, सॉल्व बुक एक्सरसाइज और वर्कशीट के साथ आपको पूरा का पूरा चैप्टर समझाया जाएगा इस वीडियो में। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अभी तक मेरे चैनल पर पहले 12 चैप्टर अपलोड हो चुके हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। ओके स्टूडेंट, वीडियो को लाइक ज़रूर दीजिएगा। कोइंसिडेंस की बात है कि आज मैं आपको ये पाठ पढ़ाने जा रही हूँ और आज ही Qatar में 18 दिसंबर वाले दिन Fifa World Cup फाइनल होने जा रहा है अर्जेंटीना और फ्रांस के बीच में। जी हाँ, आज Fifa World Cup football match है, देखिएगा ज़रूर 8:30 बजे। तो आइए चैप्टर पढ़ते हैं पादकन्दुकक्रीडा। असिमन विश्वे, पादकन्दुकक्रीडा का मतलब पता है आपको, फुटबॉल खेल। ओके, असिमन विश्वे अनेका खेला प्रचलिता संति। असिमन मतलब इस, विश्वे मतलब विश्व में, अनेका मतलब अनेक, खेला मतलब खेल, प्रचलिता मतलब प्रचलित, संति मतलब है। इस विश्व में अनेक खेल प्रचलित हैं। ओके, तेषु लगुड़ क्रीड़ा, पादकन्दुकक्रीडा, फुटबॉल च विख्यातेस्त। उनमें, तेषु का मतलब होता है उनमें, क्रिकेट का दूसरा नाम है लगुड़ क्रीड़ा। ओके, उनमें क्रिकेट और फुटबॉल प्रसिद्ध हैं, विख्यात मतलब प्रसिद्ध। यथा क्रिकेटे सचिन तेंदुलकर है तथा रोनाल्डो पादकन्दुक क्रीड़ायां विश्व प्रसिद्ध अस्ति। जैसे क्रिकेट में सचिन तेंदुलकर, वैसे ही रोनाल्डो किसमें, पादकंदुक यानी कि फुटबॉल में विश्व प्रसिद्ध है। जैसे क्रिकेट में सचिन तेंदुलकर, वैसे ही फुटबॉल में रोनाल्डो विश्व में प्रसिद्ध हैं। पादकन्दुकक्रीडा द्वयो दलयो मध्ये भवति। अब फुटबॉल मैच कितनी टीमों में होता है वो बताया गया है। तो फुटबॉल खेल दो यानी कि दो दलों के बीच में होता है। प्रत्येकम दले, प्रत्येक दल में एकादश क्रीडका भवन्ति, 11 खिलाड़ी होते हैं। ते पादाभ्याम कंदुकम नीत्वा परस्परम गोलम कुर्वन्ति। वे पैरों से गेंद को नीत्वा होता है लेकर, परस्पर मतलब आपस में गोल करते हैं। वे पैरों से गेंद को लेकर आपस में गोल करते हैं। पादकन्दुक क्रीड़ाया जन्म इंग्लैंड देशे अभवत्। फुटबॉल का जन्म इंग्लैंड देश में हुआ। विकसितम रूपम अठारह सौ तिरसठ तमे वर्षे निश्चितम अभूत। इसका विकसित रूप, जो इसका विशाल रूप था, विकसित रूप 1863 में निश्चित हुआ। 1870 तमे वर्षे अस्या क्रीडाया नियम निर्धारणम अभवत्।
1870 में इस खेल के नियम बने। पादकन्दुक क्रीड़ा संबंधिनी अंतर्राष्ट्रीय संस्था 1904 तमे वर्षे स्थापिता। Football संबंधी अंतर्राष्ट्रीय संस्था 1904 वर्ष में स्थापित हुई। किसकी? Football. Football संबंधी अंतर्राष्ट्रीय संस्था 1904 वर्ष में स्थापित हुई। वर्तमान समय, वर्तमान समय में एषा क्रीड़ा ये खेल विश्वे अत्यंत लोकप्रिय वर्तते, विश्व में अत्यंत लोकप्रिय है। 1930 तमे वर्षे, 1930 वर्ष में विश्व प्रतियोगिता प्रारब्धा, विश्व प्रतियोगिता प्रारंभ हुई। 2014 तमे वर्षे जून जुलाई मास्यो ब्राजील देशे पादकन्दुक विश्व प्रतियोगिता अभवत्। 2014 वर्ष के जून जुलाई मास में यानी कि महीने में ब्राजील देश में football की विश्व प्रतियोगिता फीफा 2014 हुई। अस्याम प्रतियोगितायाम इस प्रतियोगिता में द्वात्रिंशत् मतलब बत्तीस देशा भागम गृहीतवन्तः देशों ने भाग लिया। ब्राजील देशे ब्राजील देश में आयोजित प्रतियोगितायाम आयोजित प्रतियोगिता में क्रमशः नीदरलैंड, ब्राजील, जर्मनी, अर्जेंटीना इत्येते चत्वारो देशा उपान्तिमे चरणे प्रवेशं कृतवन्तः। ब्राजील देश में आयोजित प्रतियोगिता में क्रमशः नीदरलैंड, ब्राजील, जर्मनी, अर्जेंटीना इन चारों देशों ने सेमीफाइनल में प्रवेश किया। <coughs> सॉरी, मरकाना स्टेडियम इति स्थाने अंतिम चरणस्य प्रतियोगिता अर्जेंटीना जर्मनी देशयोः मध्ये अभवत्। मरकाना स्टेडियम में फाइनल प्रतियोगिता अर्जेंटीना और जर्मनी देशों के बीच हुई। प्रतिस्पर्धायां जर्मनी देशस्य दलं विश्वविजेता अभवत्। प्रतिस्पर्धा यानी कि प्रतियोगिता में जर्मनी दे जर्मनी देश का दल विश्व विजेता हुआ। मूल्य मॉरल क्या है? जीवने स्वस्थ प्रतिस्पर्धाया विकासाय क्रीड़ा आवश्यकी वर्तते। जीवन में स्वस्थ प्रतिस्पर्धा के विकास के लिए खेल आवश्यक है। ओके स्टूडेंट, I hope आपको ये चैप्टर अच्छा लगा होगा। चलिए आइए फटाफट से एक्सरसाइज कर लेते हैं। <clears throat> पहला क्वेश्चन है शुद्ध उच्चारण करना है और दूसरा है उच्चारण करके अर्थ बोलनी है, ठीक है। क्रीड़ाया नियम निर्धारणम अभवत्, खेल के नियम, खेल का नियम निर्धारण हुआ, ठीक है। पादकन्दुक क्रीड़ा द्वयोः दलयोः मध्ये भवति, football खेल दो दलों के बीच में होता है। जर्मनी देशस्य दलं विश्व विजेता अभवत्, जर्मनी देश का दल विश्व विजेता हुआ। पादकन्दुक विश्व प्रतियोगितां प्रतियोगितायां द्वात्रिंशत् देशा भागं गृहीतवन्तः, यानी कि football की विश्व प्रतियोगिता में 32 देशों ने भाग लिया। Choose and write correct answer from given option. 2014 में किस वर्ष 2014 वर्ष में football क्रीड़ा की विश्व प्रतियोगिता में कितने देशों ने भाग लिया? आंसर है द्वात्रिंशत बत्तीस। पाद कंदुक क्रीड़ाया football खेल का वर्तमान स्वरूप कब निश्चित हुआ? 1904 तमे वर्षे। पाद कंदुकस्य क्रीड़ाया यानी कि football क्रीड़ा का जन्म कहाँ हुआ? इंग्लैंड देशे। ओके। फीफा 2014 के अंतर्गत कौन विश्व विजेता था? जर्मनी। रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। football क्रीड़ा के प्रत्येक दल में कितने खिलाड़ी होते हैं? एकादश। पाद कंदुक यानी कि football खेल का विकसित रूप किस वर्ष निश्चित हुआ? अठारह football विश्व प्रतियोगिता 2014 ब्राजील देश के किस स्टेडियम में हुई? मरकाना। सचिन तेंदुलकर क्रिकेट में प्रसिद्ध हैं। ओके, लघु क्रीड़ायाम। एक पद में उत्तर दीजिए जल्दी से। सेमीफाइनल जो हुआ कि सेमीफाइनल में किस दल, कितने दल थे? चतस्त्र मतलब चार, चार देशों ने सेमीफाइनल में प्रवेश किया था ना। कंदुकम काव्याम खेल, काव्याम नीत्वा गेंद मतलब गेंद लेकर कौन खिलाड़ी दौड़ते हैं? गेंद किस लिए लेकर खिलाड़ी दौड़ते हैं? तो गेंद पैरों से गेंद को लेकर। ओके, गेंद कैसे लेकर, काव्या मतलब कैसे लेकर खिलाड़ी दौड़ते हैं? पैरों से लेकर। ओके, खेल football क्रीड़ा में प्रसिद्ध खिलाड़ी कौन है? रोनाल्डो। ओके, अंतिम चरण की प्रतियोगिता कहाँ हुई? मरकाना स्टेडियम इस स्थान पर। धातु प्रत्यय बताने हैं। समायोजिता, सम उपसर्ग आ प्लस युज धातु कत प्रत्यय और पीछे आ जो लगा हुआ है वो टाप प्रत्यय है, स्त्री लिंग है। ओके, ग्रहितवंता ग्रह धातु है, कत्वतु प्रत्यय है। ये वाला बेटा फाइनल है, दिस इज नॉट. ओके, ग्रह धातु कत्वत प्रत्यय। प्रारब्धा प्र प्लस आ, प्रा को तो भी कंप्लीट करना है, रब धातु यानी रब क्या होती है धातु, स्टार्टिंग करना किसी चीज की, प्लस कत प्रत्यय टाप क्योंकि पीछे बड़ा आ लगा हुआ है। प्राजित्य परि प्लस परि उपसर्ग हो गया, त्यज धातु हो गई, लेप प्रत्यय हो गया। प्रविष्टा प्र उपसर्ग विष धातु कत प्रत्यय। धातुओं के साथ प्रत्यय जोड़िए, नी प्लस कत्वा नीत्वा, स्था प्लस कत्वा स्थित्वा, प्र प्लस नम प्लस लय प्रणम्य, परित्यज्य, कृत्वा, क्रीडितुम। इसी प्रकार से बाकी सब आपको दे दिए गए हैं। कुछ ना समझ में आए तो प्रत्यय को समझने की वीडियो भी मैं इस लिंक के नीचे दे दूंगी, आप वो ज़रूर देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स में बताया है खेलों में क्या होना चाहिए। स्वस्थ प्रतिस्पर्धा, विरोधी भावना, द्वेष की भावना, हारने की भावना। तो स्वस्थ प्रतिस्पर्धा होनी चाहिए। ओके, चित्र को देखकर उस खेल का नाम संस्कृत में लिखना था और दो दो वाक्य, तो दो दो वाक्य आपको लिखकर दे दिए गए हैं बेटा, आप नोट कर सकते हैं क्रिकेट के बारे में, football के बारे में, ठीक है। जैसे क्रिकेट विश्व प्रसिद्ध खेल है, इस खेल में ग्यारह खिलाड़ी हैं। football दो दलों के बीच में होता है और football खेल का जन्म इंग्लैंड देश में हुआ। उसी प्रकार बैडमिंटन अति रोचक होता है, बालक और बालिकाएं खेलती हैं। बास्केटबॉल क्रीड़ा में खिलाड़ी दो हाथों से खेलते हैं और खिलाड़ी परस्पर गोल करते हैं, ठीक है, परस्पर मतलब आपस में। आगे आपको रिटर्न अनुवाद मिलेगा बच्चों, इस रिटर्न अनुवाद को आप नोट कर सकते हैं कॉपी पर या स्क्रीनशॉट लेकर याद कर सकते हैं, नहीं तो वीडियो को दो तीन बार आराम से सुनिए, एक एक लाइन का वर्ड अपने आप समझ में आ जाएगा आपको। ओके, ये है पाठ का अनुवाद। आगे आपको मिलेगी वर्कशीट प्रैक्टिस करने के लिए कि चैप्टर कितना समझ में आया है। ओके, तो पहला क्वेश्चन है मेरा, लुगड़ क्रीड़ाया प्रसिद्ध क्रीडका क्या अस्ति? कहता है क्रिकेट का प्रसिद्ध खिलाड़ी कौन है? सचिन तेंदुलकर। क्रीडका खिलाड़ी दो पैरों से गेंद लेकर क्या करते हैं? गोल करते हैं, रन करते हैं या कुछ नहीं करते? तो गोल करते हैं। उसके बाद football खेल में प्रत्येक दल में कितने खिलाड़ी होते हैं? अब तक आपको पता चल गया है, अब आप खुद टिक कीजिएगा, चैप्टर आपने सुना है। इस खेल का नियम निर्धारण कब हुआ? तो इस खेल का नियम निर्धारण अठारह सौ तिरसठ में आपकी बुक में लिखा होगा। इस खेल का नियम जो निर्धारण है वो अठारह सौ सत्तर में हुआ। ओके, विश्व प्रतियोगिता कब आरंभ हुई थी बेटा? तो जो विश्व प्रतियोगिता थी उन्नीस सौ तीस में शुरू हुई थी। ओके, फीफा दो हज़ार चौदह विश्व प्रतियोगिता कहाँ हुई थी बेटा? ब्राजील देश में। ठीक है, स्वस्थ प्रतिस्पर्धा के विकास के लिए क्या ज़रूरी होता है बेटा? अगर स्वस्थ प्रतिस्पर्धा करनी है तो क्रीड़ा ज़रूरी है, खेलना। ओके, विश्व में अनेका क्रीड़ा प्रचलिता सन्ति। अब आपको लिखना है कि विश्व में अनेक खेल प्रचलित है, तो कहाँ अनेक खेल प्रचलित है? कुत्र लिख देंगे। ये खेल विश्व में अत्यंत लोकप्रिय है, तो आप लिख देंगे ये खेल कहाँ अत्यंत लोकप्रिय है, कुत्र लिख देंगे आप यहाँ भी उसका आंसर। लाओ मैं आपको लिख कर दे दूँ। देखिए इन दोनों फिलिंग इन the blank में बेटा कुत्र ही आना है, मतलब कहाँ। ओके, उसके बाद है नेक्स्ट बेटा, रोनाल्डो football खेल का प्रसिद्ध खिलाड़ी है, तो रोनाल्डो किसका प्रसिद्ध खिलाड़ी है? तो आप लिख देंगे कस्या। किसका का हो जाएगा? कस्या। ओके, उसके बाद है प्रतियोगिता में कितने देशों ने भाग लिया, तो आप लिख देंगे कति, कितने देशों ने, ठीक है। राम किसके साथ खेलता है? राम बालकों के साथ खेलता है ना, तो आप क्वेश्चन बनाएंगे राम किसके साथ खेलता है, ओके। उसके बाद आ जाइए बेटा क्वेश्चन नंबर थर्ड है आपके सामने। क्वेश्चन नंबर थर्ड, कृतवंत क्री प्लस कत्वतु प्रत्यय हो जाएगा, क्री धातु हो गई, नीतवा में नी धातु है, कत्वा प्रत्यय है, आगत्य में आ प्लस गम धातु लेप प्रत्यय हो गया आपका। उसके बाद है प्रणम्य, प्र उपसर्ग नम धातु लेप प्रत्यय, प्रचलिता में प्र प्लस चल कृत प्रत्यय टाप प्रत्यय हो जाएगा आपका, ठीक है बेटा जी। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर, संशोधन करके वाक्य आपको दोबारा लिखना। भवान कुत्र गच्छसि, आप कहाँ जाते हैं, तो गच्छसि तो त्वम के साथ आता है ना, आपको गच्छति लिखना है, बस आप गच्छति लिख देंगे, ओके। वृक्षेन, वृक्ष से पत्ते गिरते हैं बेटा, है ना, तो वृक्ष से पत्ते गिरने के लिए पंचमी विभक्ति का प्रयोग होगा, वृक्षात। उसके बाद है उन बालिकाओं को फल दो, तो कस्यई, ओके। उसके बाद गुरुवे नमः, गुरुओं को नमस्कार है, ओके, गुरुवे नमः। स मम मित्रम अस्ति, ओके। यहाँ पर आपका चैप्टर हुआ फिनिश। क्वेश्चन नंबर फाइव भी है, खेलों में किस भावना का विकास होता है बेटा? ईर्ष्या की भावना, सहयोग की भावना, दुर्भावना। तो आंसर मिल गया आपको। तो जल्दी मिलते हैं आपको आपके चैप्टर फोर्टीन के साथ। तब तक आप चैप्टर थर्टीन अच्छे से दोहराएं, और चैप्टर फोर्टीन का नाम है तमसोमा ज्योतिर्गमय, ओके, वो भी जल्दी लेकर आपके सामने प्रस्तुत होंगे। All the best for your exam.